दोस्तों यहां पर यह E-Rexa से बाटर फंप चलाया है जैसा कि मैंने पहले वी वीडियो डाली थी कि हमने E-Rexa की BLDC मोटर से यह बाटर फंप बनाया था और दोस्तों यहां पर देख रहे हैं यह कवार से खरीदी हुई पुरानी E-Rexa की मोटर है और यह कंट्रोलर भी पु दो से तीन घंटे अगर बेंटी फुल चार्ज हो चल जाता है अभी बेंटी डिस्चार्ज होने वाली है तो यहाँ पर इसका परफॉर्मेंट जो यह कम हो जा है वैसे भी दोस्तो इसके हिसाब से जो पंप है यह बड़ा लगाया जाए अगर वीडियो अच्छी लगे तो ल लाइक और सब्सक्राइब जरूब करें बहुत बहुत धन्यवाद आप सब्सक्राइब